तो दोस्तों आज है फर्स्ट मई 2023, मार्केट तो फिलहाल आज क्लोज था महाराष्ट्र डे के वजह से। कल सेकेंड मई ट्यूसडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो चलिए देख लेते हैं कि कल मार्केट किस तरफ हो सकता है। और उसके साथ साथ दोस्तों अदानी ग्रीन के शेयर होल्डर तैयार हो जाइए, बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दोस्तों परफॉर्मेंस देखने को मिला इस बार क्वार्टर फोर में। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। शुरू करेंगे कुछ अच्छे न्यूज़ से। तो जैसे कि आप देख सकते हो न्यूज़ का headline, GST revenue collection for April 2023 highest ever at 1.87 lakh crore. तो दोस्तों इस बार अप्रैल के महीने पे जो जीएसटी का डेटा आउट हुआ उसमें हमें साफ साफ पता चला कि हाईएस्ट एवर दोस्तों यहाँ पे कलेक्शन हुआ है जीएसटी का। बहुत अच्छी बात है इंडियन इकोनॉमी ग्रोथ के लिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है आज जो कि इंडिया का पीएमआई डेटा आउट हुआ, वहां पे भी दोस्तों काफ़ी शानदार हमें ग्रोथ देखने को मिला। लास्ट चार महीने पे सबसे ज़्यादा हाई देखने को मिला। जैसे कि अब आप देख सकते हो डेटा के अकॉर्डिंग इस बार जो पीएमआई डेटा आउट हुआ है 57.2, जो कि लास्ट महीने पे हमने देखा था 56.4 था। ये भी बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, यहाँ पे आरबीआई के जो गवर्नर है मिस्टर शक्तिकांता दास जी की तरफ से स्टेटमेंट दिया है कि banking central Das message to banks. तो मतलब जो गवर्नर है दास जी ने यहाँ पे बैंक्स को ये बेसिकली स्टेटमेंट दिया है, in good times we prepare for the bad. तो बेसिकली दोस्तों ये मुझे लगता है चाहे बैंकिंग सेक्टर हो चाहे आपके जीवन में हो, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन कि जो अच्छे समय चलता है उस समय पे दोस्तों आपको प्रिपेयर होना चाहिए या प्रिपरेशन लेना चाहिए ख़राब समय के लिए। तो कहीं ना कहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इन्होंने दिया है बैंकिंग सेक्टर के लिए। और कहीं ना कहीं आज की डेट पे इंडियन बैंकिंग सिस्टम भी बहुत ज़्यादा सिक्योर एंड स्टेबल भी है, जिस वजह से हमने देखा जहाँ पे दूसरे बड़े बैंक्स के अंदर मतलब बाहर के देश के अंदर इतना ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिला, बट इंडियन बैंकिंग सिस्टम बहुत ही स्टेबल है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे स्टेटमेंट आया है नीति आयोग के एक मेंबर की तरफ से कि इंडियन इकोनॉमी जो कि फाइनेंशियल ईयर 24 पे ऑलमोस्ट 6.5% के आसपास ग्रोथ होने का चांस है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे ग्लोबल मार्केट। दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको वीडियो का अंत तक जरूर देखना, वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो सकता है क्योंकि बहुत सारे टॉपिक यहाँ पे हम कवर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यूएस के अंदर समय हुआ है अभी बारह बज के सैंतालीस मिनट दोपहर को, करीब 0.34% ऊपर चल रहा है। अब देखिए नेक्स्ट दो दिन बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है क्योंकि सेकेंड मई से एफओएमसी का मीटिंग शुरू होगा, थर्ड मई के दिन दोस्तों मतलब परसों, ठीक है, इसका आउटकम निकलेगा। तो जिस वजह से इस बार एफओएमसी मीटिंग के दौरान जो एक्सपेक्टेशन है फिर से 25 बीपीएस के आसपास रेपो रेट हाइक होने का चांस है। तो जिस वजह से यूएस मार्केट भी अभी तो फिलहाल पॉजिटिव में है, बट आगे दोस्तों थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। नैस्डैक की बात करें, कुछ टाइम के लिए यहाँ पे करेक्शन हो गया था आ, कुछ टाइम पहले ही, अभी एकदम से शार्प रिकवरी देखने को मिला, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट अगर हम बात करें भैया विप्रो लिमिटेड के शेयर होल्डर का, तो एकदम लॉटरी लग गया। आप देख सकते हो अभी विप्रो लिमिटेड का जो एडीआर वर्जन है ट्रेड कर रहा है करीब 1.28% ऊपर। तो कल मतलब दोस्तों विप्रो लिमिटेड की शेयर के अंदर भी एक अच्छा मूवमेंट होने का पूरा पूरा चांस है, जो कि बहुत दिनों से नहीं हो रहा था। Infosys लिमिटेड एडीआर की बात करें तो भैया यहाँ पे कुछ टाइम पहले एकदम से गिरावट देखने को मिला था, अभी धीरे धीरे रिकवरी शुरू हो चुका है।
आशा रखता हूँ कि बाकी जो आधा ट्रेडिंग सेशन बचा है इसमें पूरा रिकवर कर जाएगा और एक बढ़िया ट्रेडिंग सेशन हमें कल Infosys की तरफ से भी देखने को मिल सकता है। बात ऐसा है कि देखिए NIFTY का जो फ्यूचर है वो बहुत ऊपर पहुंच चुका है, तो मुझे लगता है कि इसके ऊपर बेस करके कि कल NIFTY 50 के अंदर शुरू में गैप अप ओपनिंग हो सकता है, क्योंकि देखिए NIFTY का जो इंडेक्स है, मतलब NIFTY 50 जो इंडेक्स है उसके साथ अगर हम फ्यूचर की बात करें तो बहुत लोगों को मालूम है, बहुत लोगों को मालूम नहीं है, फ्यूचर हमेशा 50 से लेकर 60 पॉइंट ऊपर ट्रेड करता है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप अगर कैलकुलेट करके देख सकते हो कि करीब करीब आप पकड़ लीजिए कि 18,200 या 150 से लेकर 200 के बीच में मुझे लगता है कि कल NIFTY 50 ओपन होने का पूरा पूरा चांस है। अब देखिए ऊपर कहाँ तक जाएगा, नीचे कहाँ तक सपोर्ट है, उसके ऊपर हम आगे वीडियो में कर, कर, यहाँ पे बातचीत करेंगे। फिलहाल दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था ग्लोबल मार्केट का, कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट था। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा सीधा अदानी ग्रुप की जो रिजल्ट आउट हुआ अदानी ग्रीन की क्वार्टर फोर उसके ऊपर लेके चलता हूँ। उसके बाद हम थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस भी कर लिया अदानी ग्रीन एनर्जी की कंसोलिडेट क्वार्टर फोर की रिजल्ट, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ के फिगर पे है। और सच बोल रहा हूँ दोस्तों ये रिजल्ट मैं तो उम्मीद नहीं किया था, एटलीस्ट अदानी ग्रीन से, वो भी क्वार्टर फोर पे इतना ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुआ था अदानी मतलब अदानी ग्रुप के साथ हिंडनबर्ग रिसर्च का। उसके बाद दोस्तों इतना शानदार रिजल्ट प्रेजेंट करना ये सच में मतलब तारीफ के काबिल है। तो आप देख सकते हो लास्ट ईयर की बात करें कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था एक हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ रुपए, सीधा सीधा दोस्तों दो हज़ार नौ सौ अट्ठासी करोड़ रुपये पहुंच चुका है। ना केवल ईयरली ग्रोथ देखने को मिला, इवन क्वार्टरली भी मैसिव ग्रोथ देखने को मिला। बाईस सौ अट्ठावन करोड़ से यहाँ पे जंप होके दो हज़ार नौ सौ अट्ठासी करोड़ पे पहुंच चुका है। मज़े की बात यह है कि इस बार दोस्तों ना केवल रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ हुआ बल्कि कंपनी का जो एक्सपेंसेस है, खर्चा बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ। आप देख सकते हो कि जो एक्सपेंसेस है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है क्वार्टरली और क्वार्टरली जो ऊपर की तरफ हमने देखा रेवेन्यू के अंदर इतना ग्रोथ हुआ, तो आप समझ सकते हो मार्जिन जो है इस बार बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ, जिस वजह से अल्टीमेटली कंपनी का जो नेट प्रॉफिट, यहाँ पे आप देख सकते हो क्या प्रॉफिट फॉर द पीरियड, मतलब जो टैक्स वैक्स भरने के बाद जो भी कुछ बचता है उसे हम नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट फॉर द पीरियड कहा जाता है। उसमें दोस्तों मैसिव ग्रोथ देखने को मिला, एक दो परसेंट, दस परसेंट, पचास परसेंट नहीं, सीधा तीन सौ परसेंट, वो भी ईयर ऑन ईयर। क्वार्टर तो छोड़ दीजिए, क्वार्टरली अगर हम बात करें, कैलकुलेट करें तो करीब साढ़े तीन सौ से चार सौ परसेंट के आसपास देख सकते हो टोटल नेट प्रॉफिट का नंबर आया इस बार पाँच सौ सात करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर में हुआ था एक सौ तीन करोड़ रुपए सिर्फ और सिर्फ, और लास्ट ईयर पे हुआ था एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए। तो आप समझ सकते हो कि कल अदानी ग्रीन के शेयर में किस तरह का यहाँ पे भूकंप आ सकता है या किस तरह का एक बहुत बड़ा बोल सकते हो कि यहाँ पे सुनामी आ सकता है, क्योंकि अभी मुझे लगता है कि लगातार अपर सर्किट लगेगा। तो दोस्तों इस बारे में आपको क्या लगता है कि कल अदानी ग्रीन के अंदर क्या अपर सर्किट लगेगा, लोअर सर्किट लगेगा, क्या होगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। खास करके अदानी की शेयर होल्डर के लिए मैं बोलूँगा तैयार हो जाइए। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा सीधा NIFTY 50 के एनालिसिस के ऊपर लेके चलता हूँ।
तो दोस्तों आपके सामने मैंने ओपन कर लिया NIFTY 50 की लास्ट छः महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। तो एनालिसिस शुरू करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो जैसे कि अब आप देख सकते हो लास्ट डे फ्राइडे के दिन मार्केट के अंदर बहुत शानदार रिकवरी देखने को मिला। उसके बाद जो है NIFTY का आरएसआई इंडेक्स ओवरबॉट जोन पे एंट्री ले चुका है। अब बात यह है कि कल NIFTY 50 कहाँ पे ओपन हो सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कल दोस्तों अठारह हज़ार, यहाँ पे बार बार मैं सत्रह लिख रहा हूँ, अठारह हज़ार एक सौ पचास से लेके अठारह हज़ार दो सौ के भीतर ओपन होने का पूरा पूरा चांस है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बता देना कि कौन सी रेंज के भीतर कल NIFTY ओपन हो सकता है, आपको क्या लगता है? मुझे लगता है कि कल डेढ़ सौ से लेकर दो सौ के भीतर NIFTY ओपन होने का चांस है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद मुझे लगता है कि NIFTY फिफ्टी ढाई सौ तक पहुंचेगा, थोड़ा सा उसके बाद करेक्शन होगा। करेक्शन मतलब नेगेटिव में नहीं जाएगा, मतलब एकदम पीक में टच करने के बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ मूव करेगा। अब आपके दिमाग में जरूर आया होगा कि ढाई सौ के बाद क्यों नीचे होगा, उसके ऊपर क्यों नहीं जाएगा। इसीलिए नहीं जाएगा क्योंकि देखिए यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। ये देखिए, ये साथ साथ मैं आपको ये, ये जो आप देख सकते हो क्रॉस, ये आज से लगभग चार पाँच महीने पहले हमने देखा था दिसंबर की एंड पे, जनवरी की शुरू पे, जब मार्केट के अंदर थोड़ा थोड़ा करके गिरावट शुरू हुआ था। ये देखिए इस रेंज के आसपास बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिला था NIFTY को। ये कौन सा नंबर है? ये वही नंबर है अठारह हज़ार दो सौ पचास। मैं आपको एक बार साइड में दिखा के रखना चाहता हूँ। ये देखिए कौन सा नंबर है, अठारह हज़ार दो सौ पचास। और ऑलरेडी क्योंकि NIFTY ओवरबॉट जोन पे एंट्री ले चुका है तो फर्दर ऊपर की तरफ मूव करना थोड़ा सा टफ जरूर होगा। तो जिस वजह से मुझे लगता है कि कल 250 की तरफ जरूर जाएगा, पर उसके बाद धीमे धीमे करके नीचे की तरफ मूव करने का पूरा पूरा चांस है। अब नीचे की तरफ कहाँ पे सपोर्ट लेवल है और ऊपर कहाँ पे रेजिस्टेंस है, आप देखिए रेजिस्टेंस तो ऑलरेडी मैंने आपको बोल दिया कि अठारह हज़ार, यहाँ पे एक बार लिख के देता हूँ, 250 के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। नीचे सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे ऑलवेज जो अठारह हज़ार का बेंचमार्क, ये तो एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, बट उसके साथ साथ सत्रह हज़ार नौ सौ यहाँ तक दोस्तों एक सपोर्ट है, बहुत अच्छा सपोर्ट है, ठीक है। अब इसका भी एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। ये देखिए, क्योंकि आज से लगभग कुछ साल सॉरी कुछ महीने पहले NIFTY 50 के अंदर जब मूवमेंट शुरू हुआ था, लास्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूँ, जून जुलाई के बाद अगस्त के महीने पे, आप देख सकते हो इसी लेवल के आसपास जिस वजह से बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस मिले था। तो जिस वजह से उसका जो पुराना रेजिस्टेंस है वही आज की डेट पे सपोर्ट देगा, मतलब वही सत्रह हज़ार नौ सौ से लेकर अठारह हज़ार का इंपॉर्टेंट लेवल। अब बात यह है, ये तो NIFTY 50 का मामला हो गया। बैंक NIFTY ऑलरेडी दोस्तों ओवरबॉट जोन पे दो दिन पहले एंट्री ले चुका था। आज की डेट पे कहीं ना कहीं हाईली ओवरबॉट जोन की तरफ मूव कर रहा है। और हमेशा के लिए दोस्तों बैंक NIFTY हो या NIFTY 50 हो या कोई भी दुनिया की अच्छी कंपनी क्यों ना हो, हमेशा के लिए दोस्तों ओवरबॉट जोन ना ही हाईली ओवरबॉट जोन पे रह सकता है। जैसे कि आप देख सकते हो R S index wise seventy five के आसपास इसका आर एस इंडेक्स पहुंच चुका है। और इसी लेवल के आसपास कहीं ना कहीं कुछ टाइम पहले एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस भी मिला था। लास्ट ईयर की मैं बात करूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है।
मतलब दिसंबर के एंड पे, जनवरी के शुरू में। ये देखिए कौन सा नंबर निकल कर है, मैं आपको एक बार लिख के देता हूँ, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ से लेके तैंतालीस हज़ार छः सौ के बीच में। ये देखिए यहाँ पे जो क्रॉस मैंने आपको दिखाया, ये देखिए ये नंबर है लगभग साढ़े पाँच सौ छः सौ के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है nifty यहाँ पे बैंक nifty के लिए। तो मुझे लगता है कि कल बैंक nifty भी सेम टू सेम शुरू में लगभग पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के आसपास ओपन हो सकता है, उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके नीचे मूव करने का चांस है। तो ये मुझे लगता है कि कल मार्केट का हाल चल रहेगा। बाकी दोस्तों कोई भी इंपॉर्टेंट जानकारी आएगा मैं फटाफट आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, जैसे कि पहले भी देता था आगे भी दे दूंगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो के अभी वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।